नमस्कार मैं हूँ आपका दोस्त विजे विद्रोही आप मुझसे जुड़ चुके हैं इसके लिए आप सब का तहे दिल से शुक्रिया और अगले आठ दस मिनट पे आप से जुड़े रहने की कोशिश करूँगा तो राजिस्थान का विधान सबाचनाओ इस बार बहुत रो कुछा सचिन पाइलेट का है अब माना जा रहा है कि सचिन पाइलेट और अशोग हैलोत के बीच तो किसी तरह की सुले हो जाएगी लेकिन दोनों के ऊपर एक महिला प्रभावी हो जाएगी पॉलिटिकल रूप से उधर बीजेपी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आल बड़ी प्रभावी भूमिका दी जाएगी तो क्या बीजेपी की तरफ से एक महिला और कॉंग्रेस की तरफ से एक महिला दोनों के बीच में दिल्चस मुकाबला होगा दोनों इलीड परिवार की हैं खांदानी परिवार की हैं अंग्रेजी अच्छा बोलती हैं दोनों की राजनीती में गहरी गहरी जड़े हैं गहरी गहरी पैठ है बाप दादा सब राजनीती करते रहे हैं दोनों पक्षों की तो रहसे नहीं है मैं किनकी बात कर रहा हूं मैं मुख्यमंत्री दो बार रहे चुकी वसंद्रा राजे की बात कर रहा हूं और कॉंग्रेस की महासचे प्रियंका गांधी की बात कर रहा हुई क्योंकि खबरें ये आ रहे हैं कि कॉंग्रेस में प्रियंका गांधी को राजस्थान की कमान दी जा सकती है हिमाचल की कमान उनको दी गई थी हिमाचल का चनाव निकाला करनाटक में भी उनकी बड़ी भूमिका रही जब जब मलिक आरजुन खड़गे ने कोई गोल किया ये कोई सेल्फ गोल किया तो उस मामले को उन्होंने संभाला और मोधी से टक्कर लिया लोहा लिया और अब राजस्थान की कमान उनको सौपी जा सकती है और उधर बताया जा रहा है कि बीजेपी खेमे में माना जा रहा है कि वसंद्रा को नाराज करके खफा करके कोभवन में बठा कर चुनाव नहीं जीता जा सकता चुनाव जीतना है आसानी से जीतना है तो मुख्यमंत्री के रूप में दो बार पत संभाल चुकी वसंद्रा रा है ताकि जिससे message clear cut जाए कि अगर BJP जीती तो मुख्य मंत्री पद की द्रेश में वसुंद्रा राजे बहुत आगे हैं और उन्हें मुख्य मंत्री बनाया जा सकता है तो इस रूप में अगर पद दिया जाता है तो राजस्थान में बीजेपी की कमान वसुंद्रा राजे के हाथ में होगी और अगर प्रियंका गांदी कमान संभाल लेती है राजस्थान की उनको देने ना ले देने की तो कोई बात ही नहीं है समझाल लेती है तो सभाविक है कि सारी कवान प्रियंका गांधी के हाथ में होगी यानि अशोग गहलोत और सचिन पाइलट में समझा होता होगा यानि सचिन पाइलट ने जो उत्रों के हुसार कहा था कि सारी डॉमिनेटिंग पोईशन में क्यों मुख्यमंत्री अशोग गहलोत रहें मुख्यमंत्री के रूप में रहें प्रदेश अद्यक्ष भी उनी का साथी उनी का करीबी क्यों तो क्या प्रदेश अद्यक्ष बनाया जाएगा या चुनाव अभियान सभीती बनाई जाएगी जिस वार्जustान में महिलाओं की जहां तक बात है तो हम थोड़ा पीछे जाएं सवतंत्रय पार्टी की बात करें. 1962 में गठन हुआ था तब राजिस्तान में गाहितरी देवी महरानी गाहितरी देवी ने इसका मांसमवाली थी जिने बाद में राचमाता गाहितरी देवी का खिताब एक तरह से दिया गया और तब विधानसवा की तीड़ सो सीटें कुछ हुआ करती थी और 1962 में पहले चुना पार्टी ले गई थी 1967 के दूसरे विधानसभा चुनाव से पहले तो मोहलाल सुखाडिया इस कदर घबरा गए थे कि उन्होंने गायतरी देवी से अलग से मंत्रणा की और कहा कि आप कॉंग्रेस में आ जाईए और कॉंग्रेस के टिकट से जैपुर लोगसभा से चुनाव ल राजस्थान के अलग राज्ये के गठन का स्वरूप आने के साथ ही तो इसलिए उस अपमान का वो बदला लेंगी कॉंग्रेस से और 150 में से 150-155 विधानसभा की सीटों में से करीब 48-49 सीटे ले गई थी और बहुत-बहुत गहरी टक कर कॉंग्रेस को दी थी खैर उसके ब तो इलीट वर्ग की माने जानी राजा महराजा जमीनदारों की पार्टी माने जाने वाली स्वतंत्र पार्टी भी खत्म हो गई अलाकि कायम राहम राजमाता गाहित्री देवी का और तीन भार वो जैपुर से लोगसभा की सांसद रही कैर अब यहां उनकी नातिन महरानी दिया या राजकुमारी दिया वो राजसमन से लोगसभा की सांसद है मुख्यमंत्री की दौड में उन्हें बताया जा रहा है राजगराने की हैं और पड़ी लिकी हैं समझदार हैं बहुत सुलजी हुई हैं बयान बहुत संबल संबल कर देती हैं और राजपूद क परिवार से है एक तरह सबसे बड़ी बात है तो क्या वसुंद्रा के रिप्लिस्मेंट हो सकता है नहीं हो सकता है इसको लेकर मशक्कत होती रही है लेकिन अभी जो मोटे तोर पर वसुंद्रा बनाम प्रियंका गांदी मुकाबला बहुत दिल्चस्प हो जाएगा एक सर्वे भी बता रहा था सी वोटर का कि महिलाओं में 45 प्रतिश्चत लोग वसुंद्रा को महिलाएं चाहती है और बहुत बड़ा प्रतिश्चत है कुछ यार्दोस पत्रकार भी इधर उदर दौरे पर गए थे तो उन्होंने कहा कि लोगों ने कहा कि अगर बीजेपी ने इसलिए ले रहा होगा आला कमान करनाटक में जैसे बुजर्ग नेता यदुरुपा का कभी अपमान कभी सम्मान कभी अर्द सम्मान कभी अर्द अपमान किया गया जिससे पार्टी के लुटिया डूब गई एक दरजन सीटों पर सीधे तोर पर यदुरुपा ने हरवा दि हैं 40 कुछ लोग कहते हैं 45 कुछ लोग कहते हैं 50 विधायक वसुंद्रा खेमे के बताए जाते हैं तो इसको नजर अंदाज करके नहीं चल सकता आला कमान तो महिलाओं के लिए योजनाए समाजिक सुरक्षा मोटे तोर पर महिलाओं को केंद्र में रखकर 500 रुपे में B.J.P के खाते की तरफ से वह भी महिलाओं को ध्यान में रखकर स्वच्चता अभियान, शोचाले, प्रधान मंत्री, आवाज, योजना, सब कुछ महिलाओं के मत्ते नजर तो सब कुछ जब महिला ओरेंटेड हो रहा है तो फिर चुनाओं की कमान के उना महिलाओं समाले अब उसमें बड़ा इंटरस्टिंग ये रहेगा कि उदेपूर का सम्मेलन हुआ था कॉंग्रेस का तो कहा गया था करीब 33 प्रतिशत नहीं तो 30 प्रतिशत टिकट महिलाओं को दियेंगे जाएंगे करनाटेक में 224 में से 11 महिलाओं को टिकट दियेंगे राजस्थान में प्रियंका क्या कुछ चेंज कर पाएगी या चेंज करना चाहिए भी नहीं चाहिए कि महिलाओं को टिकट देना है इसलिए सिरब महिलाओं को टिकट दे दिया जाए और चुनाओं आप हार जाओ ये भी नहीं होना चाहिए फिर दूसरा एक व्यक्ती एक पड उसको उस पर kतना अमल किया जाएगा लड़की हूँ लड़ सकती हूँ ये नारह विपक्ष में रहते हुए तो चल सकता है क्या सथा मे रहते हुए शथा वाफसी के रहा में ये राड़ा ये जो नारा है कितने बड़ा रोड़ा बन सकता है या कितना बड़ा सहायर बन सकता है ये बड़ी बात है महिला आंदोलन महिलाओं पहलवानों का आंदोलन चली रहा है और उसको व्यापग रूप राजिस्थान में क्या प्रियंका गांदी दे सकती है इस बहाने महिलाओं के अधिकार महिलाओं के इश्यू महिलाओं की सुरक्षा इन तमाम मुद्दों पर ने सेरे से बहस कराई जा सकती है कि मोधी सरकार कैसे महिलाओं की उपेक्षा करती रही है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के नारा अपनी जगा है सिरफ वूट के युवाओं में वो बहुत लोग प्रीय मैं रही है सबसे बड़ी बात है और बहुत अच्छी ओरेटर हैं जनता के बीच में समवाथ स्थापित करना जानती है है इलीट नंग्रेजी बोलती है अच्छी अंग्रेजी चोटी बातें चोटे चोटा चोटे प्रभावी सेंटेंस दुश्मन को चित करने के लिए सियासी दुश्मन को इस सब का वो इस्तवाल करती नहीं है तो इस नाते बड़ा इंपोर्टन्ट हो जाएगा तो प्रियंका गांदी आ गई तो कुल मिलाकर सीधे सीधे सचिन पाइल सचिन पाइलट को भी पूरी इमानदाई के साथ लगना होगा और सीधे जिता कर लानी पड़ेगी उसके बाद मुख्यमंत्री पहले कौन बनता है बाद में कौन बनता है या कौन पहले मुख्यमंत्री ही बनकर रह जाता है और बुजर्ग निता को प्रियंका गांदी इसी तरह वसंद्रा राजे पर जिम्मेदारी आई और उनको अगर चुनाओ की पूरी कमान सौंपी गई और मुख्यमंत्री का चेहरे की रूप में पेश कर दिया गया तो फिर कॉंग्रेस के लिए दिक्कते हैं प्रियंका गांधी के लिए दिक्कते हैं राउट अशोग घेलोट के लिए दिक्कते हैं क्योंकि वसंद्रा राजे अकेला एग चनाओ अगर बीजेपी को हराने की शमता रखती है तो एग जनाओ भर पूर कमफोर्ट लवल के साथ बीजेपी को जिताने की भी शमता रखती है या या काजा एक तीसरा चुनाव की जिताने की शम्ता रखती है क्योंकि दो बार वो अपने दम पर बीजेपी को चुनाव जिता चुकी है और उनीक एक नित्वत में बीजेपी ने पहली बार बहुमत का अंकड़ा क्रॉस किया था बहरु सिंग जी टुकडो टुकडो में द अद्वर यह वीडियो देखने के लिए वीडियो पसंद है तो लाइक कीजे सब्सक्राइब कीजे शेयर कीजिये और घंटी जैसी आकरती पहलु Smash ताकि नया वीडियो आए तो आपको तद्काल जानकारी मिल जाए शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया